हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, दुनिया भर में रहने वाले मुस्लिम धर्म के नागरिकों के लिए makka madina एक पवित्र, ऐतिहासिक एवं सामान्य स्थान है। makka madina का इतिहास भी उतना ही खास है जितना ये धार्मिक स्थल है। makka madina सऊदी अरब में स्थित है। इस्लाम के पहले प्रवर्तक पैगंबर मोहम्मद का जन्म यहीं पर हुआ था। इसके अतिरिक्त ये स्थान व्यापार का भी प्रमुख केंद्र रहा है। विश्व के सभी मुसलमान अपने जीवन में कम से कम एक बार makka madina की यात्रा ज़रूर करना चाहते हैं। makka madina की धार्मिक यात्रा पर जाने को हज कहते हैं। तो ये तो बात की हमने makka madina के बारे में, लेकिन दोस्तों तब ऐसे में क्या हुआ होगा जब एक साधु को makka madina में घुसने से रोक दिया गया। आखिर वो साधु क्यों makka madina में जाना चाहता था और उसे कैसे रोका गया, आज की इस वीडियो में जानेंगे। क्योंकि दोस्तों, जैसा कि हम और आप सब जानते हैं कि किसी भी गैर मुस्लिम का makka madina में प्रवेश करना वर्जित है। अगर कोई मक्का जाना चाहता है तो उसका मुसलमान होना ज़रूरी है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि कोई साधु जब एक makka madina में घुसने की कोशिश करता है तो उसके साथ क्या होता है? क्योंकि आज हम आपको ऐसी एक घटना बताने जा रहे हैं जिसमें कुछ ऐसा चमत्कार हुआ जिसे देखकर, जिसे सुनकर आपके होश उड़ने वाले हैं। ऐसे में वीडियो में आगे बढ़ने से आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, इस घटना की शुरुआत होती है एक अंतर्राष्ट्रीय कथावाचक साधु महाराज जी से, जिनका नाम गोपनीय रखा जाएगा, क्योंकि उस साधु का मानना था कि अगर हम धर्म की रक्षा करेंगे तो धर्म हमारी रक्षा करेगा, इसीलिए हम साधु का नाम आपको नहीं बताएंगे। लेकिन उनके साथ जो हुआ, उन्होंने जो किया, वो हम आपको ज़रूर बताएंगे। तो दोस्तों, ये बात है साल 2020 की, जब साधु महाराज अलग-अलग देशों के अलग-अलग शहरों में जाकर अपनी कथा किया करते थे। लेकिन जब उन्हें पता चला कि इस्लामिक देशों में हिंदुओं की स्थिति बहुत बुरी है, वहाँ पर हिंदू धर्म वालों के साथ गलत व्यवहार किया जाता है, तो ये सारी बातें जानकर उनसे सहन नहीं किया गया और उन्होंने निश्चय किया कि वो अलग-अलग इस्लामी देशों में जाकर वहाँ पर मौजूद थोड़े बहुत जो भी हिंदू लोग हैं उन्हें अपने धर्म के प्रति जगाएंगे, ताकि वो इस्लाम देश में रहने के बावजूद भी एक हिंदू की तरह ज़िंदगी जी सकें। ठीक उसी तरह जैसे भारत जैसे देश में अलग-अलग जाति धर्म के लोग अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं, यहाँ पर किसी को भी कोई रोक टोक नहीं है, लोग अपने धर्म के हिसाब से अपनी ज़िंदगी जीते हैं। तो फिर हिंदुओं को भी दूसरे देश में जाकर बदलना नहीं चाहिए, बल्कि अपने ही धर्म के अनुसार अपनी ज़िंदगी जीनी चाहिए। इसी बात को समझाने के लिए साधु बाबा ने सभी अलग-अलग देशों में जाकर रामायण और महाभारत की कथाएं करी। लेकिन जब वो सऊदी अरब पहुंचे तो उन्हें कुछ और ही नज़ारा देखने को मिला।
असल में जब बाबा सऊदी अरेबिया पहुंचे तो उन्होंने देखा कि वहां हर धर्म का सम्मान किया जाता है। वहां पर हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, हर कोई मिलजुल कर रहते हैं। अब अरब का माहौल तो ठीक था, लेकिन तभी उन्हें मक्का के बारे में पता चला, जो साधु बाबा की कथा वाली जगह से मात्र कुछ ही किलोमीटर दूर था। तभी साधु को पता चला कि makka madina वो जगह है जहां पर हिंदुओं का जाना वर्जित है, यानी कि कोई भी गैर मुस्लिम इन जगहों पर नहीं जा सकता। हालांकि इन जगहों के बारे में जानने के लिए बाबा ने वैदिक साहित्य का इतिहास पढ़ा, जिसमें खास तौर पर यह बताया गया है कि काबा में लगे पत्थर, जिसको इस्लाम धर्म के लोग चूमते हैं, वो कोई मामूली पत्थर नहीं बल्कि भगवान शिव का शिवलिंग है। इतिहास की पुस्तक में लिखी इस बात को जब साधु ने जाना तो ये बात जानकर साधु महाराज को बहुत हैरानी हुई और वो सोच में पड़ गए, जिस स्थान पर हमारा शिवलिंग है वहाँ हमें ही नहीं जाने दिया जा रहा। उस पुस्तक से पूरा सच जानने के बाद साधु महात्मा makka madina में मौजूद शिवलिंग को देखने की इच्छा जताने लगे। वो चाहते थे कि मक्का के इस शिवलिंग को वो भी देखें और जाने कि आखिर क्यों यहाँ के लोग गैर मुस्लिम को अंदर नहीं आने देते और इस शिवलिंग को लोग इतना ज़्यादा क्यों मानते हैं। और इन्हीं सारी बातों को जानने की जिज्ञासा से साधु ने सबसे पहले तो एक मुस्लिम शख्स का वेश धारण किया और makka madina के लिए रवाना हो गए। लेकिन जब वो makka madina पहुंचे थे तो कुछ किलोमीटर पहले ही चेकिंग के लिए एक गार्ड ने उनके हाथ पर ओम का निशान देख लिया। इस निशान को देखने के बाद वो गार्ड तुरंत समझ गया कि ये कोई मुसलमान नहीं बल्कि एक हिंदू है, इसीलिए उन्हें makka madina के अंदर जाने से रोक दिया गया। लेकिन साधु महाराज चुपचाप वहां से नहीं गए, बल्कि उन्होंने एक गार्ड से कहा कि यहाँ पर हमारा शिवलिंग मौजूद है, तो फिर तुम मुझे अंदर जाने से कैसे रोक सकते हो। साधु की बात सुनने के बाद सुरक्षाकर्मी ने उन्हें पुलिस के हवाले कर दिया। थोड़ी देर तक जांच पड़ताल चली, लेकिन बाद में साधु महाराज को छोड़ दिया गया, क्योंकि वो एक प्रसिद्ध साधु महात्मा और कथावाचक थे। उन्हें इस तरह से ज़्यादा लंबे समय तक गिरफ्तारी में रखना ठीक नहीं था, इसीलिए पुलिस ने उन्हें छोड़ दिया। लेकिन इन सारे चक्करों में वो makka madina नहीं जा पाए। इसी बात को लेकर उनके मन में हमेशा ही असंतुष्टि बनी रहती थी। लेकिन इस घटना के कुछ ही दिनों बाद सोशल मीडिया पर एक फ़ोटो चारों तरफ फैलने लगी, वायरल होने लगी। वायरल होने वाली फ़ोटो में काले पत्थर का एक शिवलिंग नज़र आ रहा है, जिसे देखकर हर कोई ये दावा कर रहा है कि makka madina में बने काबा के नीचे वाले भाग में शिवलिंग के दर्शन हो गए हैं। और ये फ़ोटो कहती है कि वैदिक साहित्य का इतिहास पुस्तक में शिवलिंग के बारे में जो बातें लिखी थी वो शत प्रतिशत सही है। लेकिन इस मामले में कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनका मानना है कि ये शिवलिंग नहीं बल्कि काबा का ही एक कोना है, जिसे रुकन अल यमनियो कहा जाता है। इतना ही नहीं, इस काले पत्थर को लेकर बहुत सारी अलग अलग तरह की बातें कही जाती हैं।
जो लोगों को सोचने पर मजबूर कर देती हैं कि आखिर इस काले पत्थर का राज है क्या और क्यों इसके बारे में इतनी अलग-अलग तरह की बातें प्रचलित हैं। असल में दोस्तों, जब इस्लाम धर्म से ताल्लुकात रखने वाले लोग हज की यात्रा के लिए makka madina जाते हैं तो यहाँ मौजूद काबा में लगे पत्थर को चूमना नहीं भूलते। कहा जाता है कि इस काले पत्थर को चूमकर जो भी दुआ मांगी जाए वो पूरी ज़रूर होती है। ये काला पत्थर काबा के पूर्वी कोने में लगा एक बहुत ही पवित्र पत्थर है। ऐसा माना जाता है कि ये पत्थर आदम यानी कि आदम और हव्वा के ज़माने का है, जिन्हें दुनिया का पहला आदमी और औरत माना जाता है। कहा जाता है कि ये काला पत्थर इस्लाम के उदय से पहले से ही पवित्र है। ये भी माना जाता है कि ये पत्थर शुरुआत में पूरा सफ़ेद रंग का था, लेकिन जिस जिसने इस पत्थर को छुआ और उनके पापों का भार उठाने की वजह से उसका रंग काला हो गया। हालांकि कई सारे लोगों का ये मानना है कि ये पत्थर शुरुआत से ही काला है। अब सच क्या है और झूठ क्या है ये तो किसी को भी नहीं मालूम, लेकिन इस्लाम धर्म में इस काले पत्थर को किसी भगवान से कम नहीं समझा जाता। लेकिन देखा जाए तो उनके धर्म में भगवान जैसी कोई चीज़ नहीं होती, लेकिन फिर भी वो पत्थर को इतना अहम मानते हैं कि उसे चूमे बिना उनकी हज यात्रा पूरी नहीं होती। सऊदी अरब में मौजूद मक्का पूरी दुनिया के मुसलमान लोगों के लिए पवित्र धर्म स्थल है। इस्लाम को मानने वाले हर एक शख्स के लिए कम से कम जीवन में एक बार हज यात्रा करना बहुत ज़रूरी माना जाता है, बशर्ते उसके पास उसके लिए जीवन में सुविधा हो, यानी कि आर्थिक रूप से उसके पास सुविधाएं हों, उसे मक्का जाने के लिए किसी से पैसे मांगने की ज़रूरत ना पड़े और ना ही उसका पैसा चोरी, मक्कारी और धोखे का होना चाहिए और वो शारीरिक रूप से सक्षम हो। इतना होने पर श्रद्धालु मक्का जाकर अपनी हज यात्रा पूरी कर सकते हैं, जिसमें उन्हें पूरे पाँच दिन मक्का में बिताना होता है और पांच अलग-अलग दिनों की अलग-अलग रस्में निभानी होती हैं। हज की यात्रा के दौरान इन रस्मों का बहुत महत्व होता है। तो दोस्तों, देखा आपने कि किस तरह से अगर कोई हिंदू काबा के अंदर जाना चाहे तो वो नहीं जा सकता, किसी न किसी तरह से उसे रोक दिया जाता है। लेकिन इन साधु महाराज के अंदर जाने के बाद कुछ ऐसा हुआ जिसने सबको हैरान करके रख दिया। अब आपको इसके बारे में क्या कहना है, नीचे कमेंट्स में हमें अपनी राय ज़रूर बताइएगा। हमें आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर दें ताकि आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।